हाय तो अपने हॉस्पिटल बैग में आप सबसे पहले अपनी हॉस्पिटल फ़ाइल और अपने आईडी कार्ड रख लीजिए। फिर मैं अपने बैग से स्टार्ट करते हुए आपको बोल रही हूँ मैंने क्या क्या रखा था। मैंने एक टॉवल रखा था और ये मैंने नाइटी रखी थी cotton nighty with buttons and with this chain. Chain दोनों साइड ही थी, इधर और इधर। सो ये मैंने तीन रखी थी अलग अलग कलर्स के। ये मैंने अमेज़न से ऑर्डर की थी। फिर कॉटन वो Cotton Nighty है प्योर। फिर ये मैंने एक स्टोल रखा था सर ढकने के लिए। फिर मैंने आ, मैंने आ, ऐसी ब्रा रखी थी पैडेड। मुझे डॉक्टर ने ये रिकमेंड किया था तो पैडेड पैडेड नॉर्मल ब्रा ये मटर्निटी ब्रा नहीं है पैडेड वाली है ये मैंने तीन रख ली थी। फिर उसके बाद मैंने एक ऐसी ड्रेस होम कमिंग के लिए जब मैं डिस्चार्ज होके घर आने वाली थी तो मैंने एक ऐसी ड्रेस रख ली थी। इसमें कुछ बटन्स नहीं है बट हाँ इसमें ऐसी चेन्स है बस साइड में दोनों साइड चेन है और पीछे बेल्ट है। ये मैंने मिंत्रा से ली थी। आ, ऐसे मैंने दो ली थी आ, ये ब्लू कलर और एक मैरून कलर में। तो आप ये ऐसे रख सकते हो। ये मुझे ऑलमोस्ट मेरे फुल लेंथ की थी ये ड्रेस और फुल स्लीव्स की ये ड्रेस थी। तो आप एक ऐसी ड्रेस रख सकते हैं जब आपको घर के लिए डिस्चार्ज होना पड़े। फिर मैंने एक ऐसी बेल्ट रख ली थी क्योंकि ये तो मैंने बेल्ट ऐसे ही ऑनलाइन ले ली थी। मुझे डॉक्टर ने रिकमेंड उस टाइम नहीं की थी। सो आप खुल नहीं रही है मेरे से अभी। <laughs> तो आप ऐसी कोई बेल्ट अपने वेस्ट के अकॉर्डिंग अपने आ, ले सकते हैं। तो ये मैंने ले ली थी। बाद में मुझे डॉक्टर ने रिकमेंड भी किया था बट ये बेल्ट नहीं थी कोई और बेल्ट थी। मुझे नाम याद नहीं है बट ये पहन के मैं घर यही आई थी। उसके बाद जो डॉक्टर ने मुझे रिकमेंड किया था मैंने वो बेल्ट पहनी थी। फिर अगर आ, मैंने ये ऐसे डिस्पोजेबल पैंटीज़ ली थी आ, क्योंकि you know हम डिलीवरी के बाद हैवी फ़्लो होता है। सिंस अभी तो मेरे हॉस्पिटल में मुझे पैंटीज़ मिल गई थी पर अगर इन केस आप लेके जाना चाहें तो कम से कम ये चार चार से छः आप लेके जा सकते हैं। आ, मेरा साइज़ था medium to large I think तो एकदम एग्जैक्ट फिटिंग थी। I think दो पैंटीज़ आपकी एक दिन में तो आराम से चल जाती थी। आ, तो आप ये ले सकते हैं। चाहे तीन या चार पैकेट उससे ज़्यादा तो I think ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके अलावा जब मेरा फ़्लो थोड़ा कम हो गया तो मैं ये नॉर्मल स्टे फ्री का पैड्स यूज़ करने लगी थी। सो जब फ़्लो थोड़ी कम होगी तो। फिर मैंने अपने लिए ऐसे वुलन सॉक्स रख लिया था। आ, वो रखा था मैंने। फिर मैंने एक हैंड हैंड टॉवल रखा था। अब जैसे बाथरूम से आ रहे हैं तो हाथ धोने के लिए, हाथ धो रहे तो पोंछ के आने के लिए। फिर उसके अलावा अगर जैसे कान एसी है रूम में तो आप ऐसी कुछ कैप ले लीजिए, या तो मौसम बहुत ठंडा है तो ये सर ढकने के लिए कैप एक आप एडिशनल रख सकते हैं। फिर उसके अलावा हम्म, अच्छा वो ये वाली पैंटी मैं आपको ऐसे बस सैंपल के लिए दिखाना चाहती थी कि वो ऐसे दिखती है, डिस्पोजेबल है। जब यूज़ होने के बाद आप नॉर्मल इसे उतार के डिस्पोज़ कर सकते हैं। सो, और मैंने जब मैंने ऐसी भी कुछ पैंटीज़ ली थी यूज़ एंड थ्रो टाइप्स, ये तो एकदम काम की नहीं आई मेरे लिए। ये भी मैंने यूट्यूब में देख के ख़रीदा था, बट मुझे तो यूज़फुल नहीं लगी, मेरे लिए यूज़फुल नहीं थी। सो, ये आप डिसरिगार्ड कर सकते हैं। हम्म, फिर अगर आपकी फ़्लो कम है, वैसे फ़्लो होती तो नहीं है, फिर भी एक सेफर साइड के लिए टू थ्री पैंटीज़ भी आप रख सकते हैं। मेरे को आ, मुझे तो यूज़ नहीं आई थी, बट हाँ मैंने पैक कर लिया था। टू थ्री पैंटीज़ आप पैक कर लीजिए। सो so, ये थी मेरी एक्चुअली पैकिंग। फिर इसके अलावा मैंने ये भी सुना था कि आपको ये दिस क्या बोलते हैं इसे, एक सेकंड मैं भूल गई। सो ये हाँ nursing breast breast pads. So ये भी मैंने खरीदा था ये सोच के कि हाँ लीकेज होती है। हाँ लीकेज मुझे हुई थी, बट ब्रेस्ट मिल्क जो लीकेज होता है, बट वो मुझे हॉस्पिटल में नहीं हुई, मुझे घर आने के बाद हुई। और घर के आ, आने के बाद भी मुझे ये यूज़फुल उतना नहीं लगा। सोने के टाइम ये यूज़फुल नहीं होता है। इससे अच्छा मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप जो नॉर्मल डिस पैड्स होते हैं, ब्रा पैड्स होते हैं जो अलग से, वो आप यूज़ कर सकते हैं। वो काफ़ी बड़े साइज़ में होते हैं, ये छोटे से होते हैं। मुझे स्पेशली स्लीपिंग टाइम में तो मुझे यूज़फुल नहीं रहा उतना, बट या आप ऐसे ट्राई करना चाहते हो तो ज़रूर मतलब सैंपल के लिए कर सकते हैं, मतलब ख़रीद सकते हैं। तो ये था मेरा बेसिकली हॉस्पिटल बैग का। अब मैं बता रही हूँ कि मैंने अपने अपने मेकअप के लिए और मैंने नहाने का सामान क्या क्या पैक किया था। सो, मेरे नहाने के सामान के लिए मैंने तो एक लूफ़ा लूफ़ा डाला था। सॉरी थोड़ा सा सामान ज़्यादा <laughs> इधर और एक सेकेंड में थोड़ा पीछे करके। Yes now this is fine. So मैंने एक लूफ़ा, फिर उसके बाद मैं आपको बोलूँगी कोई भी एक अपनी मनपसंद का आप कोई ऐसे ही ले लीजिए Face वॉश ये तो मैंने नहाने के लिए भी यूज़ कर लिया था, हाथ धोने के लिए भी यूज़ कर लिया था, बस काम चलाना था दो तीन दिन के लिए तो मैंने ये सबके लिए यूज़ कर लिया था, नहाना, हाथ धोना Face वॉश एवरीथिंग सो और एक क्लचर मैंने रख लिया था बाल टाई करने के लिए कंघी, जब घर आने के टाइम कंघी के लिए, फिर अपना सैनिटाइज़र और ये मैंने Face मास्क ऐसे दो से तीन रख लिया था सेफ सेफर साइड के लिए। फिर टूथब्रश और टूथपेस्ट ये मैं रख लीजिए। फिर उसके बाद अगर मिरर नहीं है सेफर साइड के लिए तो मिरर ले जाइए छोटा सा। फिर अपने, फिर मैंने ये आईब्रो पेंसिल, काजल और छोट कोई भी लिपस्टिक आपकी मनपसंद चॉइस की, लिप बाम, एनी एनीथिंग आपकी जो चॉइस पसंद है। फिर ये कान ढकने के लिए कॉटन, डिलीवरी के बाद बोलते हैं ठंड लगती है तो, आ, तो रख लिया था मैंने। फिर ये मैंने दो क्लचेस छोटे भी रख लिए थे। फिर मैंने ऐसे रबर बैंड भी रखे थे, दो से तीन, ये आप रख सकते हो। फिर आप अपना फ़ोन चार्जर रख लीजिए और अपना फ़ोन, वो भी ज़रूरी है। फिर कोई भी आ, कोई भी क्रीम जो आप Face और बॉडी दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये तो मुझे आ, ऐसे ही, ये तो मैं दिखाने के लिए कर रही हूँ, मुझे गिफ्टेड है ये, पता नहीं मैं कौन सी क्रीम लेके गई थी, याद नहीं आ रहा मुझे, बट ये कोई भी आपका कॉम्पैक्ट पाउडर मेकअप के लिए, ओके। और क्या लेके गई थी मैं, मुझे हाँ खाने के लिए अगर आ, कुछ स्नैक्स डिले हो रहा है, खाना डिले हो रहा है, तो कुछ भी खाने के लिए हल्का फुल्का लेके आप रख सकते हो, चॉकलेट्स या कुछ ड्राई फ्रूट्स या फिर कुछ बादाम, वैसे आप रख सकते हो। तो हाँ, ये था मेरा पैकिंग। अब मैं दिखाती हूँ मैंने बेबी के बैग में क्या क्या पैक किया था। तो बेबी के बैग के लिए मैंने पैक किया था, सबसे पहले एक बैग ले लिया था मैंने, ऐसे कुछ बैग है, बेबी के लिए बैग लिया था मैंने। फिर उसके बाद मैंने बेबी के लिए ऐसी कुछ शीट, सॉरी शीट्स ले ली थी। ये ऐसी शीट्स होती है, इसमें जब आप बेबी का डायपर चेंज कर रहे हैं तो ये आप नीचे रख सकते हैं। फिर उसके अलावा ऐसी आ, ऐसे वाले कपड़े, ये ना चादर जैसे बेबी को ढकने के लिए बहुत ही बहुत ही सॉफ्ट है ये। ये कुछ हाउजरी मटेरियल का है। ऐसे आप ऐसे तो आप बिना सोचे समझे ले लीजिए, अराउंड चार से पाँच ये तो ज़रूरत पड़ती ही है ऐसा मटेरियल। ये तो बेबी हग का है, ये मैंने शायद फर्स्ट Firstcry से लिया था। तो अब ये ऐसे चार से पाँच ले लीजिए। जब मेरा बेबी बॉर्न हुआ था तो हॉस्पिटल ने मेरे से ही लाइक पूछा था कि आपके पास अगर कपड़े हैं तो वही पहनाएंगे। तो ये शीट उन्होंने रैप की थी उसके ऊपर, बेबी के ऊपर। फिर एक टॉवल, बेबी का टॉवल, फिर बे, ये वाइप्स ले सकते हो। ये मैंने वाइप्स बेबी के लिए ऑब्वियसली फिर बेबी के लिए आप ऐसी शर्ट्स रख सकते हो, ले सकते हो। ये है कुछ brand O H M S zero to three months का लिया था मैंने। ये आप ये आप ले सकते हो अराउंड आराम से फोर टू फाइव पेयर्स ले सकते हो। फिर ये ऐसा कुछ बेबी के लिए नीचे पहनने के लिए, सबसे नीचे पहनने के लिए बहुत ही पतला सॉफ्ट है ये। और ये ऐसे थ्रेड वाला है। तो तो जनरली क्या होता है, नर्स जो होती है वहाँ पे पहले बेबी को ऐसे हल्का सा सॉफ्ट वाला कपड़ा बना के फिर उसके ऊपर अगर इनकेस ठंड है तो फिर ये बनाती है। आ, ये बना ये आप ऐसे सेट ले लीजिए set around four to five pieces चल जाएँगे। आप देखिए आप ख़रीद के तब आपको पता चलेगा कि हाँ अब मतलब वेदर के हिसाब से क्या ज़रूरत है आपको। फिर ऐसी पैंट्स भी मैंने ले ली थी। ये पैंट है आई थिंक ज़ीरो ब्रांड से। ये भी बहुत क्यूट है, छोटी सी पैंट है बहुत, इतनी छोटी है। <laughs> ये भी I think zero to three months ही होगी। फिर ऐसे मैंने लंगोट रख लिए थे। अब बेबी को सारा टाइम तो डायपर में नहीं रख सकते तो उसके लिए तो लंगोट कंफर्टेबल रहता है। ये भी मैंने Firstcry से लिया था। ये बहुत बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। मैं अपने बेबी को अभी भी बनाती हूँ। अभी वो one year almost four months की है। फिर भी मैं ये यूज़ करती हूँ जब मुझे उसको डायपर फ्री रखना हो घर पे। तो ये आप आराम से पंद्रह पीस तो ले ही सकते हो, पंद्रह से बीस पीस। सो, ऐसा क्योंकि ये ना मैंने जब ये नोटिस किया कि ये एक पतला तो लेयर है, इसके ऊपर एक मोटी लेयर भी है ऐसी, तो ये उतना भी पतला नहीं है उतना भी ज़्यादा थिक नहीं है, तो आप ये ले सकते हो। और हाँ बेबी को पैक करके लेके आई थी मैं इसमें। आ, <laughs> मतलब जब उसको अली घर लेके आई थी फ़र्स्ट टाइम ये तो बहुत पुराना हो चुका है मेरी बेबी तो अभी भी यूज़ करती है सो बहुत सॉफ्ट लगता है। ये मीमी का है मीमी का ब्लैंकेट है और ऐसे ऐसे खुलता है ये। इसकी बेल्ट भी थी बेल्ट पता नहीं कहाँ है और शायद मिसप्लेस हो गई है। ऐसे करके यहाँ पे बेल्ट भी मतलब बेबी को अंदर यहाँ डालने के बाद ऐसे बेल्ट भी थी। तो ये बहुत यूज़फुल है ये आप तो डेफिनेटली ले सकते हो। डेफिनेटली और ये बेबी के मेरे अभी भी यूज़ करती है सोने के लिए, उसे नींद भी इसी में आती है। तो ये तो बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट था मेरे लिए। वॉशेबल भी है, मशीन वॉश में आराम से कर सकते हो। सो, ये होगी। और तो मैंने कुछ हाँ और बेबी के लिए डायपर्स। सो डायपर्स तो हॉस्पिटल वाले इनिशियली दे देते हैं, एक पैकेट तो एटलीस्ट देते ही हैं, बट फिर भी सेफर साइड के लिए मैं दस से पंद्रह डायपर्स ले गई थी। ये Pampers के हैं, Pampers के आपको न्यू बॉर्न वाले साइज़ लेना है। आ, अभी वो पैकेट नहीं है मेरे पास, बट शायद जब मैंने लिया था तो वो येलो कलर का ऐसे दिखता था, न्यू बॉर्न लिखा रहेगा उसमें, तो वही वाला लीजिएगा। ये टेप वाले हैं, टेप वाले थोड़े कंफर्टेबल रहते हैं बेबी को। आ, तो मैं अभी भी उसे ऐसे ही डायपर्स बनाती हूँ।
टेप वाले। सो, और उसके अलावा आप उसके लिए ऐसे हैंकीज़ रख सकते हैं फोर टू फाइव जब से कुछ स्पिलेज हो जाए कुछ मुँह से दूध निकले मतलब खाने के टाइम तो पोंछने के लिए मुँह। और ऐसे मिटन्स रख सकते हैं। मेरे बेबी के तो नेल्स भी थे तो मुझे मिटन्स भी बनाना था उसे। तो मैंने नेल्स हॉस्पिटल में नहीं काटे। घर जब मैं आ गई थी शायद वन वीक के बाद मैंने उसके नेल्स ऐसे कुछ काटे थे। तो आप मिटन्स ऐसे ले जाइए। वही है तीन तीन दिन के हिसाब से तीन तीन का सेट वैसे। और ये डायपर्स तो आप दस से पंद्रह ले लीजिए बट I think अगर हॉस्पिटल आप प्रोवाइड कर रहे हैं तो फिर आप थोड़ा कम ले जाइए। और तो बॉडी हॉस्पिटल में तो वैसे तो नर्स आके नहला दी थी मेरी बेबी, बेबी को बट आप चाहो तो कोई वॉश रख सकते हो। आ, मैंने ये ये बॉडी वॉश है बेबी का from zero to five years अच्छा है आ, अगर नहीं यूज़ हो रहा है तो आप घर आके यूज़ कर लीजिए सिंपल। और और तो मैंने कुछ शायद हाँ अब मैंने यही है बस अपनी टॉयलेटरीज़ इसमें सारी पैक की थी जब मेरा मेकअप का और मेरा नहाने का सामान था ऐसे कुछ पाउच में ले गई थी। और अब बस हाँ या भूल गई। ये एक कैप्स भी रखी है क्योंकि रूम्स में मेरे रूम में तो एसी था सो इसलिए हाँ बेबी को कैप भी बनाया था। तो ऐसी कैप्स ले जाइए आप तीन तीन कैप्स काफ़ी है तीन से चार जितने दिन आपके स्टे है। और ऐसे बिप्स तो मुझे नहीं लगता उतनी ज़रूरत थी बट अगर आपको रखना है तो आप एक या दो रख सकते हैं। सो ये चीज़ है कि आप थोड़ा बहुत एडिशनल सामान होगा हाँ नहीं यूज़ हुआ तो कोई बात नहीं, आप घर आके भी उसे <laughs> यूज़ कर सकते हैं। तो इसके sorry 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 मेरे हाथ से मेरा फ़ोन फिसल गया था। सो uh, अगर इसके अलावा मुझे कुछ याद आया तो मैं आपको ज़रूर डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूँगी। और इसके अलावा तो बस यही है। हॉस्पिटल बैग मुझे एसेंशियल है। आप अपना बैग अलग पैक करिएगा। नॉर्मल ऐसा ही कुछ हल्का क्वालिटी का बैग आप लेके जा सकते हैं। हाँ उसके अलावा आप अपने लिए चप्पल रखिए जो आप हॉस्पिटल पहन के जाएँगे और जो आपकी बाथरूम स्लीपर्स है। जैसे कि ये एक बाथरूम स्लीपर्स रख सकते हैं, एक फैंसी चप्पल रख सकते हैं। That's it. Thank you.